Hello friends, welcome to literary love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous Victorian poet Robert Browning की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है the patriot. ये पोएम 30 लाइंस की है और 6 5 लाइन स्टैंजा में बांटी गई है। हर स्टैंजा की राइमिंग स्कीम है ABABA। Friends, इस पोएम में पैट्रियट इस पोएम का स्पीकर है। पैट्रियट यानी देशभक्त, जो अपने देश से बहुत प्यार करता है, और यहाँ स्पीकर ही एक पैट्रियट है। वो दो सिचुएशंस के बारे में हमें बताता है। पहले सिचुएशन में उसके देश के लोग उसका स्वागत करते हैं, उसके ऊपर फूल बरसाते हैं, और दूसरा सिचुएशन जो बिल्कुल इसका अपोजिट है, जहाँ उसे फांसी की सज़ा हो रही है और लोग उसे पत्थर फेंक कर मार रहे हैं। कितना अंतर हो गया है दोनों ही सिचुएशंस में, लेकिन जो पैट्रियट है उसके मन में आज भी अपने देश के लिए और देशवासियों के लिए उतना ही प्यार है, उतनी ही इज्जत है। फ्रेंड्स, Robert Browning एक विक्टोरियन पोएट थे जिनका जन्म हुआ था 7 मई 1812 में और उनकी डेथ हुई थी 12 दिसंबर 1889 में। साथ ही उन्होंने फेमस पोएट एलिजाबेथ बैरेट से शादी की थी। वो ड्रामेटिक मोनोलॉग के मास्टर भी माने जाते हैं और उनकी फेमस वर्क्स में Pied Piper of Hamelin, Men and Women, the Ring and the Book, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम को रीड करते हैं और आगे इसे समझने की कोशिश करते हैं। It was roses roses all the way, यानी पूरे रास्ते पर गुलाब के फूल फैले हुए थे। With myrtle mixed in my path like mad, और उनमें मार्टल यानी मेहंदी के फूल भी मिले हुए थे और पूरे रास्ते पर फैले हुए थे। गुलाब और मेहंदी के जो फूल हैं उनसे उसका स्वागत हो रहा था। The house roof seem to heave and sway, और जो हाउस रूफ थे यानी घरों के छत थे वो लोगों के वज़न से झुक रहे थे और हिल रहे थे। यानी सभी लोग अपने घरों की छतों पर चढ़ गए थे, जिसके कारण जो छतें थी वो हिल रही थी, ऐसा लग रहा था मानो एक तरफ झुक गई हों। The church spires flamed, such flags they had, और चर्च के जो छत थे उन पर ऐसे फ्लैग्स लगाए गए थे, ऐसे झंडे लगाए गए थे जिन्हें दूर से देखकर लग रहा था कि मानो वहाँ आग लगी हुई हो। उन झंडों का कलर बिल्कुल आग की तरह था। दूर से देखने पर लग रहा था कि वो जो हवा में झंडे हिल रहे हैं वो झंडे नहीं हैं बल्कि वहाँ आग लगी हो। A year ago on this very day, और ये सब कब हुआ था तो आज ही के दिन मगर एक साल पहले। इस तरह से मेरा स्वागत हुआ था, मेरे लिए फूल बरसाए जा रहे थे और झंडे लहराए जा रहे थे।
The air broke into a mist with bells, यानी हवा में घंटियों की आवाज़ गूंज रही थी। और ये घंटियाँ कौन सी थी? तो विक्ट्री बेल्स, यानी जीतने पर, जीत की खुशी पर जो घंटियाँ बजाई जाती हैं उनकी आवाज़ हवा में गूंज रही थी। The old walls rocked with the crowds and cries, और जो दीवारें थीं, जो बहुत ही पुरानी दीवारें थीं, वो लोगों की भीड़ और उनके शोर से कांप रही थी। इतना लोग खुश होकर शोर मचा रहे थे कि दीवारें तक कांप उठी थीं। Had I said good folks mere noise repels, यानी अगर मैंने उस दिन कहा होता उनसे कि गुड फॉक्स यानी अच्छे लोग, केवल ये आवाज़ या ये शोर मेरे लिए काफ़ी नहीं है। But give me your sun from yonder skies, बल्कि मुझे अपने आसमानों से सूरज ला करके दे दो। यानी जो सबसे ज़्यादा जो एनर्जी का सोर्स है, जो रोशनी का सोर्स है तुम्हारे जीवन में, वो तो मुझे ला कर दे दो। अपनी खुशियाँ एक तरह से कहो तो मुझे ला कर दे दो। They had answered and afterward what else. तो वो भीड़ के लोग बस यही जवाब देते कि उसके बाद और क्या। यानी इस तरह की जीत की खुशी थी, ऐसा जीत का माहौल था और पैट्रियट जो है उसकी इतनी तारीफ़ हो रही थी कि वो कह रहा है कि अगर वो भीड़ से कहता कि सिर्फ शोर मचाने से, उत्सव मनाने से नहीं होगा, आप मुझे अपने आसमान के सूरज ला कर दीजिए, तो लोग वो तो उसे खुशी खुशी दे ही देते, बल्कि साथ ही उससे ये भी पूछते कि और क्या चाहिए। Alack it was I who leaped at the sun, यानी अफसोस, अलैक यानी अफसोस, वो मैं था जिसने सूरज को पकड़ने के लिए छलांग लगा दी। मैंने लोगों से उनका सूरज तो नहीं मांगा, पर मैंने खुद ही सूरज को पकड़ने के लिए छलांग लगा दी। To give it my loving friends to keep, ताकि मैं उसे अपने प्यारे दोस्तों को दे सकूं, ताकि वो उस सूरज को रख सकें। यानी मैं सारी खुशियां जो है वो अपने दोस्तों को देना चाहता था। Not man could do have I left undone, और अगर ये काम मैंने नहीं किया होता तो इसे कोई और इंसान नहीं कर सकता था। यानी इसे पूरा सिर्फ मैं कर सकता था, ये सिर्फ मेरी ही जिम्मेदारी थी। And you see my harvest what I reap, और तुम देख सकते हो कि मैंने क्या बोया और क्या काटा, यानी मेरे काम, मेरी मेहनत का मुझे क्या फल मिला। This very day now a year is run, इसी दिन अब जब एक साल बीत चुका है, यानी एक साल पहले तो बहुत ही खुशियाँ थी, बहुत फूल मुझ पर फेंके जा रहे थे, झंडे लहराए जा रहे थे, लेकिन मैंने कुछ गलतियाँ कर दी और मुझे अपनी गलतियों का फल अब मिला है। एक साल बीत चुके हैं उस दिन को, आज ही के दिन का समय था वो, और अब क्या सिचुएशन है हम आगे पढ़ेंगे।
There is nobody on the house tops now, यानी अब घरों की छतों पर कोई नहीं है। जैसे पहले मेरे स्वागत के लिए लोग अपने घरों के छतों पर चढ़ गए थे, उस तरह अब उनकी छतों पर कोई नहीं है। Just a palsied few at the windows set. Friends, palsied का मतलब होता है पैरालाइज, जो हिल डुल नहीं सकते हैं सही से। तो पोएट कहते हैं कि बस कुछ लोग खिड़कियों पर हैं जो कि पैल्सीड हैं, यानी पैरालाइज्ड हैं, और उनके मन में मेरे लिए कोई पिटी नहीं है, कोई लव नहीं है। For the best of the sight is all allow, क्योंकि मेरी सज़ा को देखने का सबसे बेस्ट व्यू जो है वो इन खिड़कियों पर नहीं है, बल्कि एट the shambles gate. कहाँ है? तो जहाँ लोगों को फांसी दी जाती है, शैम्बल्स गेट में। वहाँ उन खिड़कियों से ठीक से मेरी फांसी नज़र नहीं आएगी, छतों से नज़र नहीं आएगी, इसलिए लोग वहाँ नहीं हैं, बल्कि यहाँ इस शैम्बल्स गेट पर हैं, ताकि वो मेरी सज़ा को सही तरीके से देख सकें। और better yet by the very scaffold's foot I trow, या उससे भी अच्छा व्यू मेरी फांसी का उन्हें इस स्कैफोल्ड के पास से मिलेगा। फ्रेंड्स, स्कैफोल्ड क्या होता है? एक तरह का प्लेटफॉर्म होता है जिस पर जो मुजरिम होते हैं उन्हें खड़ा किया जाता है, वहीं पर उन्हें फांसी दी जाती है। तो लोग वहाँ आ गए हैं उस स्कैफोल्ड के पास जहाँ मुझे घसीट कर ले जाया जा रहा है। I go in the rain and more than needs, मैं बारिश में आगे बढ़ रहा हूँ और बारिश भी कैसी है तो मोर देन नीड्स, यानी ज़ोरों की बारिश हो रही है, इतनी बारिश की ज़रूरत भी नहीं है। A rope cuts both my wrist behind, और मेरे हाथों में एक रस्सी बंधी हुई है जो मेरे हाथों को काट रही है, उनमें चुभ रही है। And I think by the feel my forehead bleeds, और मुझे लग रहा है, मुझे महसूस हो रहा है जिस तरह से कि मेरे माथे से खून बह रहा है, यानी मुझे चोट लगी है, मेरे हाथों में भी चोट लगी है और मेरे सिर से, माथे से खून बह रहा है। For they fling whoever has a mind, क्योंकि जिनके पास भी दिमाग है, यानी जितने भी लोग हैं वहाँ पर, वो फेंक रहे हैं क्या? तो stones at me for my year's misdeeds, मेरे ऊपर पत्थर फेंक रहे हैं मेरी उन सभी गलतियों के लिए, सभी गलत कामों के लिए जो मैंने बीते एक साल में की है। पिछले एक साल में मुझसे जो भी गलती में हुई है उसके बदले में लोग मुझे पत्थर फेंक कर मार रहे हैं, जिसके कारण मेरे माथे से खून बह रहा है।
Thus I entered and thus I go, यानी इस तरह मैं आया और इसी तरह मेरी मौत हो गई, मुझे फांसी दे दी गई। In such triumphs people have dropped down dead. और ऐसा खुशी का माहौल हो गया मेरी मौत पर कि वो लोग भी गिर पड़े जो मुझ पर पत्थर फेंक रहे थे। इतने खुश हो गए वो लोग मेरी मौत पर कि वो लोग गिर पड़े। Paid by the world what dost thou owe me, यानी तुम्हें तुम्हारे सारे क्राइम्स की सज़ा तो इस वर्ल्ड पर, इस धरती पर मिल गई है, वहाँ तुम्हें पनिश कर ही दिया गया है। अब मैं क्या करूँ, मैं तुम्हें कैसे पनिश करूँ। गॉड माइट क्वेश्चन, गॉड शायद अब मुझसे ये पूछेंगे, जिस तरह से मुझे फांसी हुई, मुझे पत्थरों से मारा गया, मुझे मेरे क्राइम्स की सारी सज़ा तो यहीं मिल गई, तो अब भगवान मुझे क्या सज़ा देंगे। Now instead 'tis God shall repay, और अब गॉड ही उसे रीपे करेंगे, मुझे रीपे करेंगे, मुझे पीस देकर, हेवन में एक्सेप्ट करके। I am safer सो, और तब मैं पहले से सेफ हो जाऊंगा, सुरक्षित हो जाऊंगा। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोयम ख़त्म होती है। पोयम में पैट्रियट के बारे में बताया गया है। वो एक्सेप्ट करता है कि उससे कुछ गलतियाँ हुई है और इसलिए वो अपनी गलतियों की पनिशमेंट पाने के लिए भी रेडी है। लेकिन वो साथ ही ये भी मानता है कि जिस तरह उसे ये पनिशमेंट दी गई है, उसके सारे क्राइम्स अब ख़त्म हो चुके हैं और अब उसे गॉड के हेवन में जगह ज़रूर मिलेगी, इसलिए अब वो सेफ़ है। साथ ही यहाँ ये भी बताया गया है कि ये जो पैट्रियट है वो अपने देशवासियों से बहुत प्यार करता है और इतना कुछ होने के बाद भी उनके लिए जो उसका प्यार है वो कभी ख़त्म नहीं होगा। तो फ्रेंड्स, ये थी Robert Browning की पोयम the patriot.